इरान ने किया पलटवार तो भीशन होगा संग्राम इसराइल की तयारी इरान पर पड़े गिभारी इरान करेब बरदाश्ट वर्ना तहरान में खूनी बवाद इरान के पलेस्टिक मिसायलों को मिलेगा करारा जवाब 27 अक्टूबर से भी बड़े हमले के लिए इसराइल तयार इरान इसराइल के बीच तूफान के पहले की शांती का मंजर है हमले से खौलता इरान पलटवार का जबरदस प्लेन डेडी कर रहा है तो इरान के हमले का मोतोर जवाब देने के लिए इसराइल की सेना इस वक्त पुलाउन युद्धा फ्यास कर रही है कभी भी किसी भी वक्त रात हो दिन हो सुबह हो शाम हो इरान के मिजाइलें इसराइल की सीमा में ताखिल होती है तो इस्राइल का दावा है कि वो ऐसा जवाब देगा कि पूरा इरान ठर्रा उठेगा सवाल है इस्राइल का पलटवार का क्या है प्लाइब इरान पर किन खत्यारों से हमला करेगा इस्राइल 26 अक्टूबर के अटैक को इस्राइल को क्यो रखा सीमा इस्राइल की सीमा से खरीब 2000 किलो मीटर दूर है इरान मतलब कोई सीमा विवाद नहीं है ऐसा भी नहीं है कि किसी तरह के वर्चस्व की लड़ाई है ना ही किसी आर्थिक खितों की बड़ी टकराहट है जो दोनों ही देश एक दूसरे के खून के पैसे बन बेठे हैं सवाल है तो फिर क्यों कभी इरान इसराइल को दहला रहा है तो कभी इसराइल इरान के खलाब मिसाईलें दाग रहा हैं इस सवाल का जवाब दोनों देशों के रिष्टों के इतिहास के पन्नों में अंकित है इसराइल किसी भी जंग को अपने अस्तित्व और आत्म रक्षा के अधिकार से जोड़ कर देखता है जब 26 अक्टोबर को इसराइल ने इरान पर हमला किया तब भी दलील दी गई कि चोंकि इरान ने उस पर एक अक्टोबर को हमला किया था तो जवाब देना लाजिमी था और फिर से वही दलील दी जा रही है इरान के पलटवार की सूरत में इसराइल का जवाब लाजिमी होगा मतलब इसराइल का युद्ध में खूदना उसके मजबूरी है ये इरान ने भी साबित किया है अपने प्रॉक्सी हमास और हिजबुला के कमांडरों की मौत से वाखलाई इरान ने एक कदम आगे रखने की जाहत में अफरेल में हमला किया था जिसका जवाब इसराइल ने दिया इसके बाद हिजबुला चीब नसरला के मारे ज़ाने की चार दिनों बाद इरान ने इसराइल पर हमला कर दिया जिसका जवाब 25 दिनों बाद फिर इसराइल ने दिया किया जब इरान की बारी है वैसे इसराइल ने जिस तरीके से इरान को टार्गित किया उससे लगता रही है कि वो युद्ध छेड़ना चाहता है इसराइल के बास मौका था कि वो इरान के परमानों ठिकानों पर निशाना साथ था इरान की तेल रिपाइनवियों को उड़ा देता लेकिन इसराइल ने ये सब नहीं किया आबादी वाले इलाकों को भी बचा कर हमला किया लेकिन हमला तो हमला है इरान ने इसे अपने संप्रभूता पर हमला माना है यहाजाए माना गवा रहा है कि इरान पलटवार पक्का करेगा और जब पलटवार तह है तो इसराइल का जवाब भी तह है भीरो लुपोर्ट नियूट 18 राजस्ता जब भीरो भीरो प्राइल प्राइब भीरो जवाब भीरा लाणस्ता